करेंगे चले स्टार्ट करते हैं पहला है है यह सबसे ज्यादा यूज होने वाला जो है इंडेक्स है जो सिंप्ली मेशर करता है कि कितने पोपिलेशन में से कितना प्रपॉर्शन है जो क्या है गरीब है तो इसका प्रेट रिश्यों का क्या है एक वाई यू इसको असाले लेकिन इसके बाद भी इसके थ्रीवीकनेस है तो लेकिन जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट है पहले वो यह देख लें जहां ही लिखे लाइन हालंकि सुपाइक में कम से कम तीन कमजोरियां हैं तो उसके बाद जो यह गरीवी की तिर्विता को ध्यान में नहीं रखता ह यह आपका first point है और जो first or second point है यह आपके second point है और जो third वाला है वो third point है clear हुआ थोड़ा mistake हो गया तो यह लोग आप देख जब note करोगे तो ध्यान रखना तो जो क्या है headcount index है वो यह चीज को नहीं देखता है कि जो poverty है उसकी intensity कितनी उसकी तीवरिता कितनी तीवरिता से ज नहीं करता है कि को पूर कितना पुगा रहा है तो यह नहीं देखता कि कि कोई गरीब जो है वो और जो गरीवी रेखास के नीचे था ठीक है वह और गरीब हो गया है क्या यह चीज को वो नहीं देखता है और poverty का अगर estimate हो रहा है वो individual level पर होना चाहिए ना कि household level पर तो पर अब आता है दूसरा poverty gap index तो यह एक improvement है किसका है है हैट काउन इंडेक्स का है इड़कान इंडेक्स सिर्फ हमें यह बताता है कि टोटल population में से कितने लोग जो हैं पूर है लेकिन जो पोवर्टी है वह हमें डैप्थ बताता है poverty की कि कि इतने लोग गरीब हैं बाइब पोव 300 वाला भी गरीब है 300 वाला भी गरीब है लेकिन जो 300 वाला है वो 400 वाले comparison में ज्यादा गरीब है यह चीज हमें headcount index नहीं बताई यह किस ने बताई हमें poverty game index ने बताई clear हुआ यह हमारा formula है आप लोग देख लेना ठीक है 1 by n sigma q bracket में z minus y z divided by z दूसरा तरीका भी है इसके लिखने का तो इनकी explanation यहां next slide में है जहां पर total population है total population of poor है जो गरीबी रेखा के नीचे रह रहे हैं z जो है poverty line है वाई जी है हमारी income है और individual जे जो है जो है जो है individual को शो कर रहा है तो इस calculation में हम उन individual को लेते जिनकी क्या है इंकम above the poverty line है ठीक है तो अगर हम definition देखें तो पोपुलेशन परसेंटेज में शो किया जा था बिट्विन 0-100% कई बार हम इसे फ्रक्षन में ले लेंता है जिरो से वन के बीच के बीच के तो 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 यह समझा जीरो का मतलब है कि कोई गरीब गरीब लोग के लिए वह कितना है तो जो फॉर्मला है वह किसके कैसे कैलकुलेट किया जाता है किसके जो स्क्वाइड है इसके बीच का डिफ्रेंस जो पर कैबिटा कि प्रतिवेक्ति कितना खर्चा हो रहा है और जो फोबर्टीलाइन सहुआ अब है किसका प्रपोर्पोर्शन उसका स्क्वाइर है टाइंस था पॉबर्टी लाइन अगर पाईरो कि तो प्पि जितनी है इसका मतलब है जो पॉरेस्ट पीपल है और five percent worth of compare to poor people on average कि जो poor people average पे हैं तो वो उनसे कितना वह उनकी उनकी स्तिति जो खराब है उनके comparison five percent क्या है खराब है तो इसका मतलब क्या है कि जो पॉरेस्ट पीबल है उनको financial resources को इसक्ता करने में five percent जो क्या है उन्हें कितना और चाहिए रिसॉर्सेस फाइब पर्षंट मोर और पॉवर्टी लिए उससे पांच परसें ज्यादा चाहिए कि वह एवरेज जो पूर है उनके कंपरिजन में उनको 5% और उन रिसॉर्सेस को जुटाने में क्या करने पड़ेगी और ज्यादा मेहन झाल